क्या मास्टिवेशन करने से आपकी आईसाइट पर कोई फरक पड़ता है बहुत से यंग बज्चे हैं जिनने लगता है या जिन्होंने यह मिट्स होना है कि बहुत जादा मास्टिवेशन कर लो तो आपके खराब हो जाएंगी बाल ज़ज जाएंगे फेस पर फिंपल्स हो ज अगर आपकों की रोशनी कितनी कॉंट्रोमाइस होती है और अगर आपने ऐसा एक्स्पीरिंस किया है तो क्या यह मास्टिवेशन की वजए से है कोई और रीजन है सब के बारे में बात करेंगे मुझे बता है यह वीडियो पूरा देखने वाले तो अगर आप इस चानल पे तो चलिए मैं बात कर रही थी मास्टरबेशन और आइसाइट का सबसे पहले इस चीज़ को समझेंगे कि आप जो भी मास्टरबेट करते हैं उसका कोई भी डारेक्ट रिलेशन आपके आंकों की रोशनी से नहीं है तो आगर आपने ये कहीं भी सुना है कि कम जादा बहुत जादा एक्सेसे जिस भी वर्ड का इस्तेमाल करें कि मास्टरबेशन का आपकों की रोशनी, मोतिया बिन, कैटराब, अंदा हो जाना, दुंदला हो जाना, चश्मा चड़ जाना, whatever adjectives you add, none of the scientific study, कोई भी study ये आपने पक्ड़े जाने का डर रहता है, जब आप आखों पर बहुत जादा बहुत जादा है, बहुत स्ट्रेइन डालकर इस तरह की कोई वीडियो देख रहे हो, तो अल्टेमेटली आप वो करते-करते मास्टरबेट कर रहे हो, तो आपका लिंक हो सकता है, मास्टरबेशन और पॉन से हो जाए, या फिर मैं मास्टरबेट कर रहा हूं, इस वज़ए से ऐसा हो रहा है, जबकि ये लीजन ये है कि आप उसे डिम लाइक में देख रहे हो, छोट इसी फोन की स्क्रीन में देख रहे हो, डरते-डरते देख रहे हो, जिस पर आप ये आँख को बहुत ज्यादा स्ट्रेइन रहता है, ये भी बात आपको समझने की ज़रूत है, कि बहुत से लोग द जीरे-जीरे खराब होती है, डिम लाइट, ब्लू लाइट, अंधेरे में अगर आप किसी भी तरीके से पॉन को देखते हुए मास्टरबेट कर रहे हैं, तो अल्टरमेटली आपको प्रॉब्लम होगी, इसमें अगर आप गेम भी खेल रहे हैं, डिम लाइट में तो आपक की प्रॉब्लम मेडिकल ही होती है, लेकिन जब अपनी एज में आते हैं, और मास्टरबेट करने लगते हैं, तो उन्हें लगते हैं, इस वजह से हो रहा है, जबकी दैर इस नो डारेक लिंक, और जो आपको चीज़ां समझने की जरौत है, जितना समय आप कम्टूट या स् के साथ नहीं है, आपकी आइस ओल्डरेडी धीरे-धीरे स्ट्रेनेस हो रही है, स्लीप की कमी के कारण भी ऐसा होता है, अब बहुत से यांग्स हैं, जो मास्टरबेट रात को कर रहे हैं, तो रात को एक, दो या वेट करते हैं, कि सब सो जाएं, तब मैं वो वीडियो नहीं है, तो आपकी स्लीप मिन्टेन नहीं है, और स्लीप की कमी के कारण भी आपकी आइस पर फरक पड़ता है, तो यह चारोर रीजन कहीन कहीं मास्टरबेशन से इसलिए जुड़े हुए हैं, क्योंकि आप विजुलाइजेशन या कुछ देख रहे हैं, अगर आप हैं, मेरी आइस में थोड़े से भी इशूस हैं, मैं कुछ नाच्रल देख रहा हूँ, then you can switch to Ashwagandha. Times of India की research study ने ये प्रूफ किया है, कि अगर आप रोज Ashwagandha लेते हैं, तो आपको cataract होने से भी बचाफ हो सकता है. Ashwagandha आइस की विजुन बढ़ाने के लिए बहुत ही अच्छा supplement माना गया है. साथ-साथ अगर आपको concentration में problem है, stress है, sleep पूरी नहीं हो रही, anxiety रहती है, उन सब का major कारण यही है कि आप कहीं न कहीं अपने आपको अराम नहीं ले पा रहे हैं. बहुत जादा भागती दौड़ती लाइफ है, कहीं न कहीं stress issues बढ़ते हैं और ice पे को अपनी डाइट में इंखलूड कर सकते हैं. दो टाबलेट सेली, 30 मिनट्स आफ्टर मील इस बेस्ट रेकमेंडे डोस. आशा करती हूँ कि मेरी वीडियो आपके बहुत से डाउट को अपनी डाउट है, मास्टरबेशन से रिलेटे उसे कमेंट सेक्शन में लेक बेजे, अपनी आईबॉल्स की प्राक्टिस जरूर करें, ठंडे पानी से आंकों को बार बार धूते रहें, चेश्मा जो भी आपका सही विजन है, उसे आप डेफिनेटली अपलाई करें, अश्रागंदा को अपनी डाइट में इंखलूड करें, अगर कोई आईड्रॉब्स रॉक करें, चेश्मा जो भी करें, चेश्मा जो भी आपका सही विजन हूं।